दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। सो Poonam Talk में एक बार फिर से आप सभी का वेलकम करते हैं। सो, आज का जो वीडियो है वो एक रिएक्शन वीडियो रहेगा और ये रिएक्शन वीडियो जो है ये रिएक्शन बाय पपीता के लिए है, ठीक है। अब मैं उसका नाम नहीं ले सकती बिकॉज़ वो न्यायालय की देवी हैं। अगर उनके पास मेरा ये वीडियो पहुंचा तो हो सकता है वो मेरे ऊपर भी ठप्पा लगा दे, हो सकता है वो भी मेरे भी करेक्टर के ऊपर उंगलियां उठा दे, क्योंकि देखो वो जो बोलती हैं वो सच बोलती हैं, सच के सिवा वो कुछ भी नहीं बोलती है। तो चलिए आज पपीता की जो जो पपीता देवी हैं उन्होंने क्या क्या बोला है, आज हम सबसे पहले उनकी कुछ बातों पर गौर कर लेते हैं। क्योंकि पपीता देवी का ये कहना है कि मैं तो पाँच छः महीने के लिए बिल्कुल गायब थी भाई यूट्यूब की दुनिया से, क्योंकि मुझे प्रेशराइज़ किया जा रहा था कि मैं जो हमारी nehaashishtiwari जी हैं और जो सचिन जी हैं उनके लिए मैं कुछ बोलूँ, लेकिन मैं इसलिए नहीं बोल रही थी क्योंकि मुझे लग रहा था मैं किसी के करेक्टर पर बात कैसे कर सकती हूँ, मैं ऐसे कितना नीचे कैसे गिर सकती हूँ। तो अचानक ये जो है निद्रा मोड में चली गई थी, यानी कि सोने चली गई थी आराम से फुर्सत से। फिर ये अचानक इनकी आंख खुली, इन्होंने अपना चैनल देखा, फिर इन्होंने देखा अरे मैंने बहुत मेहनत कर लिया पर मेरे व्यूज़ तो आ ही नहीं रहे, अब क्या किया जाए, क्या किया जाए। फिर इन्होंने तिकड़मबाजी की, इन्होंने यूट्यूब चैनल खोला, देखा कंट्रोवर्सी कहाँ कहाँ कैसे कैसे चल रही है, ठीक है। उसके बाद उसके बाद इन्होंने सोचा कि भाई एक पक्ष को हमें अच्छा बनाना पड़ेगा, दूसरे पक्ष को हमें गिराना पड़ेगा, ठीक है। और ये जो न्यायालय की जो देवी है ना, जो आ, अपना ये फितरत बता रही हैं, हमारे पास बहुत सारे ऑडियो आए हैं, हमारे पास बहुत सारी वीडियो है, बहुत सारा रिकॉर्डिंग है, जो हम चाहें ना हम दिखा सकते हैं, हम चाहें दिखा सकते हैं। और देखो हमारी गैलरी, देखो देखो गैलरी में तो पपीता मैं बोल रही हूँ, तू nehaashishtiwari जी को छोड़, तू सचिन जी को छोड़, तेरे को पता है मेरी गैलरी में तेरे लिए कितने ऑडियो वीडियो रिकॉर्डिंग्स आए हुए हैं, तुझे पता है? देख पपीता, लेकिन मैं आज तक नहीं बोली थी। पता है क्यों नहीं बोली थी पपीता? क्योंकि तू भी एक औरत है, मैं भी एक औरत हूँ। पर पपीता अब तो तूने हद मचा दी है, तू तो वही वाला पपीता हुआ जो पहले आ, क्या बोलते हैं हरा था, अचानक जो है फिर वो पीला हुआ, फिर पीला होने के बाद फिर वो खाया गया और खाने के बाद वो सीधा डाइजेस्ट हो गया। छी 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 छी। और कितने गंदे जोन में तू जाकर डाइजेस्ट हुई। आप समझ रही है पपीता तू क्या चीज़ है? ऐसे तेरे मुंह से ना वही निकल रहा है, गोबर जिसे बोला जाता है ना, क्योंकि तू अच्छे जोन की औरत नहीं है। तुझे बिल्कुल भी शर्म नहीं आ रही है कि तू किस औरत के बारे में बोल रही है। एक परसेंट भी अगर उसके जैसे तू बन जाएगी ना, मैं कहूँगी तू धन्य हो जाएगी, ठीक है। मुझे नहीं पता पक्ष क्या है, क्या सही है, क्या गलत है, लेकिन तुझे किसने राइट दे दिया? तू कहीं की न्यायालय है, तू कहीं की पुलिस चौकी है, तेरे पास मतलब ऐसी क्या पावर है कि तू बोलेगी यही सही और तू बोलेगी यही गलत? तूने कोई थप्पा लगा रखा है क्या किसी चीज पे? तुझे मतलब ढंग से बोलना भी नहीं आता। मेरे को है ना वो शांति है ना, शांति, उसने मुझे बताया था वो शांति वहां है, वो मेरी गवाह है। वाह भाई साहब, कौन सी शांति? तूने तो और एक दूसरी शांति की ज़िंदगी भंग कर दी। पहले तू बोलना सीख, तुझे बोलना ही नहीं आ रहा। और तू चली अपनी गैलरी में दिखाने, तेरी गैलरी में तो मुझे कुछ भी ऐसा नहीं दिख रहा। ऐसे तो गैलरी में पता नहीं हमारी गैलरी में कितनी हज़ार पिक्चर्स पड़ी होंगी। देखो गाइज़ देखो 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 गाइज़ देखो देखो। तो तू यहाँ क्या दिखा रही है? तेरा तो फ़र्ज़ ये बनता था कि तू nehaashishtiwari जी के पास जाए, अगर तू ऐसा बोल रही है तो उनको जाके बोलती कि देखो मैडम आपके लिए ऐसा ऐसा है, लेकिन मैं कुछ नहीं बोलना चाहती हूँ, आप उनसे बात करो जिन्होंने मुझे भेजा, आप उनसे बात करो। तब तो मैं तेरे को एक भली औरत मानती। पर अब मुझे समझ में आ रहा है, सात आठ महीने से तेरा चैनल बिल्कुल नहीं चल रहा। मैं रिएक्शन की दुनिया को छोड़ चुकी थी, अब तू रिएक्शन में वापस आ गई है। वो रिएक्शन में इसलिए वापस आई है कि जब और पैसा कमा रहे हैं तो मेरा राइट क्यों नहीं बनता पैसा कमाने का। तो तू पैसा कमाने के लिए आई है। तूने बेचारी एक शांति की दुनिया की वैसे ही वो बेचारी वो जो गाँव की शांति है वो वैसे परेशान है, उनका कोई लेना नहीं कोई देना नहीं, साफ तू लिख रही है मैं तो जानती नहीं, फिर तू किस शांति की बात कर रही है? इससे बढ़िया तू अशांति नाम ले लेती, कम से कम ये वाली शांति बच जाती। nehaashishtiwari जी के लिए तू बोल रही है कि उन्होंने जो है उनको मनीषा जी को इतना सुनाया, इतना सुनाया, इतना सुनाया, तू वहां पे खड़ी थी, तू मनीषा है, तेरे को फोन करके सुनाया था तो लगा तू रिकॉर्डिंग। भाई बहन के रिश्ते के बारे में जानती है, तेरा जिसके साथ तू ज-, जिसकी बहन होगी तेरा भी रिश्ता ऐसा ही है क्या? अल्लाह मैं बोल देती है बिना हड्डी की जुबान से तू कुछ भी भौंक सकती है। इसीलिए कहा जाता है ये बिना हड्डी की जुबान ना ही लेकर आओ तो ज़्यादा बेटर है, समझ रही है? आज ये रिएक्शन वीडियो सिर्फ और सिर्फ तेरे लिए बन रहा है। मैं खुद रिएक्शन की दुनिया से भाग गई थी इसीलिए, क्योंकि रिएक्शन की दुनिया बहुत गलत है। एक तरफा सच में कभी नहीं सुनना चाहिए। एक तरफा मैंने भी कभी जीवन में सुना था और मैं बहुत पछताई तो आज तक पछता रही हूँ। गरम हथौड़ा होता है तो लोग मारने के लिए, वो कहते हैं ना गरम लोहा है तो लोग हथौड़ा मारने आ जाते हैं, वही तेरे साथ हुआ है। और तूने सोचा मेरा तो फिर चैनल चल पड़ेगा, बस बोल दो किसी के लिए क्या जाता, बिना हड्डी की जुबान है, फू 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 कुछ भी बोल सकती हूँ मैं तो। आपके अंदर गलतियां तो होंगी तभी तो आपके लिए बात हो रही है, तो मैं आज बोल रही हूँ तेरे अंदर बहुत कमियां हैं। मेरा तो पूरा गैलरी सिर्फ तुझसे ही भरा पड़ा है, मेरा तो पूरा सिस्टम तेरे से ही भरा पड़ा है। सच में लोग बोल रहे हैं तो पपीता तेरे में कोई ना कोई तो गलती होगी ना। अबे तेरे पास कोई मुद्दे की बात है ही नहीं, तो बेमतलब मुद्दे की बात कर रही है, बेमतलब मुद्दे की बात कर रही है। मैंने तेरा चैनल अभी पूरा अच्छे से खंगाला, देखा, तूने बहुत कोशिश कर ली, तूने रोटी बना ली, तूने पानी पी लिया, तूने कपड़े धो लिए, तूने नाच ली, तू सब कुछ कर लिया। फिर आखिर में तेरे को यही लगा कि भाई इससे अच्छा कोई टॉपिक नहीं हो सकता कि किसी के करेक्टर पर चले जाओ।
तुझे बड़ी लज्जा थी, हाँ मैंने इसलिए नहीं बोला था। अब तेरे को क्या अचानक ऐसा हो गया, ऐसा कौन सा कीड़ा था जो अचानक तेरे अंदर उमड़ा और उस कीड़े ने तुझे काटा और तू अंदर से मुंह से सारे कीड़े बाहर निकालने लगे। अब ऐसी कौन सी विपदा आ गई तेरे ऊपर अचानक, तू ये बता। तेरे को चैरिटी चाहिए, तेरे को पैसा चाहिए, तेरे को क्या चाहिए? तो इधर लगा, तू वीडियो बना अपने लिए कि भाई मुझे चैरिटी चाहिए, मेरे पास कुछ भी नहीं है, ना खाने को है ना पीने को है, तो मुझे लगा किसी औरत को बदनाम करके मैं ऐसा कर लूँ। एक गलती होती है जाने में और एक गलती होती है सोच समझ कर, ठीक है। तू कह रही है ना, तू nehaashishtiwari जी का तूने ज-, जॉश टॉक पे जाकर वीडियो देखा, उनको तूने समझा, उस दिन से तू जानने लग गई। उसके बाद तू कह रही है कि उनके साथ, तुझे पता है तू घर में क्या, तू मतलब तू एक अदृश्य आत्मा है जो इधर उधर उधर इधर जाती है, सबके घरों में देखकर आती है, आज क्या हुआ, आज क्या हुआ, आज क्या हुआ, ऐसी आत्मा है तू जो तुझे सब कुछ पता होता है। फिर तो मुझे लगता है सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट और जितने भी क्राइम ब्रांच सारे सारे तेरे पास आते होंगे। जब तू मोहर लगा देती होगी, जब भी सारी चीजें पारित होती होगी, संसद में तू जाके बैठ जा, फिर तो सारे कानून तू ही पास कर और किसी के पास कोई ठेका नहीं है, क्योंकि आप अचानक प्रकट हुई हैं, पपीता देवी प्रकट हुई हैं अचानक। शर्म कर तू। रिएक्शन बाय पपीता, मैं तेरे को अभी प्यार से समझा रही हूँ, ये मेरा रिएक्शन कुछ भी नहीं है तेरे प्रति, क्योंकि तेरी किसी बात में मुझे कोई दम ही नहीं लगा। और अगर दम है भी, मैं ये कह रही हूँ तेरे पास बहुत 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 कुछ आया हुआ है, तू बहुत एक अच्छी औरत है, तू दिल की बहुत साफ है, तू किसी का करेक्टर खराब नहीं करना चाहती है, तू चाहती है जिस औरत की इज्जत है उसकी इज्जत रहे हमेशा। तो अब क्या हो गया तुझे? अब तेरे को ये औरत नहीं दिखी, वो तुझे कुछ और दिख रही है अब, या तेरे को वो आदमी नहीं दिखा, तेरे को नहीं लग रहा कि एक का बेचारे का घर बसने जा रहा है। और जिनका तू बोल रहे हैं nehaashishtiwari जी आज भी अपने पति का नाम साथ लेकर चलती हैं। भाई बहन का कोई रिश्ता होता है कि नहीं होता है? उस रिश्ते को तू गाली दे रही है, तेरे को शर्म आ रही है? एक बार तू अपना वीडियो दोबारा दस बार देख, और जब तक समझ ना आए ना ग्यारहवीं बार तू मुझे पूछ लियो। मेरा इंस्टाग्राम पूनम व्लॉग्स ऑफिशियल है, वहां जाके तू मुझे एक बार चेक कर लियो, और उसके बाद वहां जाके मुझे इंस्टाग्राम कॉल करियो। पपीता, अर्पिता बाय पपीता, मैं तुझे बोल रही हूँ। मैंने सचिन का वीडियो देखा, मैंने उनका वीडियो देखा, मेरे को वो पहले बहुत अच्छे थे, अचानक मेरी सोच बदली, अचानक एक कीड़ा आया जिसने मेरा पूरा दिमाग हिला कर रख दिया। तो ये तेरा दिमाग जो हिला हुआ ना, इसको थोड़ा सेंटर में लेकर आ, समझ रही है ना? तो हमारे हरियाणा में क्या करे, जो नहीं मानना ना, लाता के भूत फिर बातां तो नहीं मान्या करते, फिर उनको बातां तो ही समझाना पड़ा है। तो या तो तू मेरी बातां तो मान जा ना, तो फिर देख मैं दूसरा वो क्या करे ना, क्या बोलूँ मैं तने, मने लगा या वीडियो तेरे ताईं काफ़ी है, तू समझ जाएगी।
ना म्हारे आड़े तो बेरा ना फिर बेबे के के होवे है। हाँ, गलत होवे है तो हम कति माफी मांगे हैं, कति चौड़े में, हम वो ना है ओ भाई म्हारी बेइज्जती हो जाएगी। ना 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 ना, दूसरे की भी तो करी हमने। तो शर्म कर ले, या तो माफी मांग ले, या वीडियो डिलीट कर दे, या तू अपना फिर निद्रा मोड पर चली जा, फिर तू सोण चली जा, ऐसे ऐसे ऐसे, ठीक है। चल राम राम, फिर मिलेंगे। इब देखूंगी तू के बनावेगी, इब उम्मीद करूँ तू ईसा वीसा कुछ नहीं बनाओगी, ठीक है। चल बाय।